अस्सलाम वालेकुम जी, कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करता हूँ बिल्कुल ठीक होंगे। अगर आपने curators को अभी ज्वाइन किया है तो वेलकम टू curators. Channel को सब्सक्राइब कीजिए, video को लाइक और शेयर कीजिए और बेल नोटिफिकेशन को दबाना हरगिज़ मत भूलिएगा ताकि इस मल्टी डायमेंशनल approach के तहत चलने वाले प्लेटफॉर्म की video का की आ, video का हर नोटिफिकेशन आपको ज़रूर मिल सके। अच्छा जी, हमने तारिक अज़ीज़ साहब पर video बनाई थी जब हमने अपने इस प्लेटफॉर्म का बाकायदा तौर पे आगाज़ किया था, जो कि ट्रिब्यूट टू द लेजेंड थी। तो आज उस सिलसिले की ये दूसरी video होगी और आज हम जिस अज़ीम शख्सियत की बात करेंगे, जिस अज़ीम फ़नकार की बात करेंगे, उन्होंने भी अपने फ़न से पूरी दुनिया में पाकिस्तान का नाम रोशन किया। बर्रे सग़ीर पाक व हिंद के एक अज़ीम गुलूकार और शहंशाह ग़ज़ल के नाम से जाने जाने वाले जनाब Mehdi Hasan khan साहब की आज हम बात करेंगे। और आज Mehdi Hasan khan साहब की कोशिश करेंगे। ज़ाहिर सी बात है, अगेन एक ऐसी शख्सियत, एक ऐसी अज़ीम शख्सियत जिन्होंने, ज़ाहिर सी बात है, जिनकी शख्सियत के इतने पहलू हैं कि जिन पर मैं बात करने की कोशिश करूँ तो ज़रा मुश्किल हो जाएगा मुख्तसर से वक्त में बात करना, लेकिन कोशिश करूँगा कि मैं उनकी ज़िंदगी के चंद चीदा चीदा पहलुआत पे आपसे बात कर सकूँ। और video को कोशिश कीजिएगा कि पूरा देखें ताकि इस अज़ीम फ़नकार के मुतालिक जो मालूमात किस तिफ़्ल मकतब ने इकट्ठी की है उनसे आपको इस्तिफ़ादा हासिल हो सके। Mehdi Hasan khan साहब 28 जुलाई 1927 को भारत की रियासत राजस्थान के गांव लूना में पैदा हुए और उस वक्त ज़ाहिर सी बात है भारत में ब्रिटिश राज था, तो ये ब्रिटिश राज का ही वक्त था। आपके वालिद साहब जो हैं वो उस्ताद अज़ीम ख़ान साहब हैं। आप अपने ख़ानदान की सोलहवीं पीढ़ी में शुमार किए जाते हैं। और जो उस्ताद अज़ीम ख़ान साहब हैं वो भी आ, उस वक्त के जो महाराजा हैं उनके दरबार के अज़ीम गायक थे। महज़ आठ साल की उम्र में Mehdi Hasan khan साहब ने अपनी जो परफॉर्मेंस थी, जब उन्होंने दरबार में परफॉर्मेंस दी जयपुर के महाराजा के, तो उनको इस कदर वो परफॉर्मेंस पसंद आई कि उन्होंने उनको एक इनाम दिया। और आठ साल की उम्र में जो अज़ीम ख़ान साहब है उनको ये अंदाज़ा हो गया कि इस छोटे से बच्चे के अंदर जो है वो ख़ासे जरासीम मौजूद हैं गायकी के, और उसी वक्त उन पर जो है वो मेहनत शुरू कर दी गई। और ठुमरी और ख़यार बंद जैसे जो राग हैं उन पर उनको जो है वो ख़ासा उबूर रखते थे वो। हालांकि बड़ी छोटी सी उम्र में उन्होंने ये परफॉर्मेंस दी थी, लेकिन उस वक्त ये अंदाज़ा हो गया था कि ये एक अज़ीम गायक जो है वो एक उसकी एक जो है पैदावार हो चुकी है। उसके साथ साथ उस्ताद अज़ीम ख़ान साहब ने Mehdi Hasan khan साहब को जो है वो पहलवानी के गुर भी सिखाए थे। आप बड़े ज़बरदस्त पहलवान भी तसव्वुर किए जाते थे। और 14 अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस को जब पाकिस्तान का क़याम वजूद में आया तो महज़ बीस साल की उम्र में आप जो है वो पाकिस्तान हिजरत कर लिया आपने और चीचा वतनी के अंदर जो है वो आपने।
क़याम कर लिया पाकिस्तान के शहर चीचावतनी में, पंजाब का ये शहर है, वहाँ पर आप जाके बस गए और जल्द ही आपके ज़ाहिर वालिद वफ़ात पा गए थे। उन्नीस सौ चौवन में Mehdi Hasan khan साहब ने बाकायदा तौर पर पाकिस्तान में अपने रेडियो करियर का आगाज़ किया और उन्नीस सौ छप्पन में शिकार नामी फ़िल्म से आपने अपने बाकायदा तौर पर जो सिंगिंग के करियर है उसका उसका आगाज़ किया और जो पहला गाना आपने गाया था आ, उसके बोल आ, वो वो उस फिल्म का पहला गाना था जो Mehdi Hasan khan साहब ने गाया था। जिस ग़ज़ल से Mehdi Hasan khan साहब ने शोहरत पाई वो गुलों में रंग भरे बाद नो बहार चले, चले भी आओगे गुलशन का कारोबार चले, फैज़ अहमद फैज़ साहब की ये ग़ज़ल है और इसको कंपोज़ किया था मुकेश दी साहब ने। ये वो ग़ज़ल थी जो Mehdi Hasan khan साहब ने जब गाई तो वो शोहरत की बुलंदियों पर पहुंच गए और मलका तरन्नुम नूर जहाँ ने तो बल्कि यहाँ तक भी कहा था 1965 यानी उन्नीस सौ पैंसठ में कि Mehdi Hasan khan साहब एक ऐसे अज़ीम इंसान हैं कि जिनके सुरों के अंदर वो लुत्फ़ है, वो ताज़गी है जो शायद ही किसी के सुरों में इतना इससे पहले आई है और ना शायद इसके बाद कभी आ सकती है। और साठ और सत्तर की दिहाई का शायद ही कोई गाना होगा किसी कामयाब फ़िल्म का जो Mehdi Hasan khan साहब ने गाया हो। और एक अंदाजे के मुताबिक कम अज़ कम साठ हज़ार से ज़ायद गीत हैं जो Mehdi Hasan khan साहब ने गाए हैं। उन्नीस सौ सतहत्तर में लता मंगेशकर साहिबा ने Mehdi Hasan khan साहब के मुतालिक कहा था कि इनके अंदर भगवान बोलता है। आशा भोसले ने Mehdi Hasan khan साहब ने कहा, Mehdi Hasan khan साहब के मुतालिक कहा था कि ये खुदा का एक ऐसा मोजज़ा है जिसकी नज़ीर नहीं मिलती। उन्नीस सौ तिरासी में जब आप नेपाल तशरीफ़ ले गए तो आपने नेपाल के उस वक्त के शाही दरबार में बैठकर एक गाना गुनगुनाया, ज़िंदगी में तो सभी प्यार किया करते हैं, और इसका पहला मिसरा पढ़ के आप चुप हो गए क्योंकि आप वो मिसरा उसका अगला मिसरा भूल गए थे। तो उस वक्त के जो शाही थे, बादशाह थे, उन्होंने खड़े होकर दूसरा मिसरा ख़ुद ही गुनगुना दिया, जो कि ज़ाहिर Mehdi Hasan khan साहब के लिए एक बहुत बड़ा एज़ाज़ था। उन्नीस सौ पचासी में आपको उस वक्त के जो सदर थे ज़ियाउल हक साहब, उनकी तरफ से तमग़ा इम्तियाज़ बराए हुस्न कारकर्दगी दिया गया। उसके अलावा आपको जनरल परवेज़ मुशर्रफ में दो हज़ार दस में हिलाल इम्तियाज़, निशान इम्तियाज़, तमग़ा इम्तियाज़ बराए हुस्न कारकर्दगी, हिलाल इम्तियाज़ और इसके अलावा कई एज़ाज़ात से Mehdi Hasan khan साहब को नवाजा गया था। और आ, उसके अलावा उन्नीस सौ छियानवे में सारे गामा पा एक भारत का एक प्रोग्राम आता था, उसके अंदर जाके जब उन्होंने गुनगुनाया था तो उसमें कई बर्रे सग़ीर पाक व हिंद के गुलकार शरीक थे जिन्होंने उस प्रोग्राम में शिरकत की थी। और उस प्रोग्राम के अंदर जो जिस तरीक़े से जो परफॉर्मेंस थी वो उसको आज भी याद किया जाता है। लता मंगेशकर साहिबा ने भी और Mehdi Hasan khan साहब के साथ गाने की ख्वाहिश का इजहार किया था, अगरचे वो उनके साथ तो नहीं गा सकी, लेकिन एक गाना दो हज़ार नौ में Mehdi Hasan khan साहब ने गाया था जिसको बाद में एक रिकॉर्डिंग के ज़रिए डुएट गवाया गया, लेकिन वो रिकॉर्डिंग पहले Mehdi Hasan khan साहब ने की थी, फिर उसी रिकॉर्डिंग को दो हज़ार दस में लता मंगेशकर ने गाया था और फिर इसको डुएट गाने के तौर पर मिक्स उसकी रिकॉर्डिंग कर दी गई।
और उसके अलावा कई फ़िल्में ऐसी हैं जिसने जिनके जो सॉन्ग्स हैं वो Mehdi Hasan Khan ने गाए। गिलों में रंग भरे जैसे कि पहली ग़ज़ल थी, उसके बाद फरा अहमद फ़राज़ की एक बड़ी मशहूर ग़ज़ल है, अगर अब कभी बिछड़े तो फिर ख्वाबों में मिलें, वो Mehdi Hasan khan साहब ने गाई है। ज़िंदगी में तो सभी प्यार किया करते हैं, शायद ही आ, किसी आ, कोई होगा जिसने ये ना सुना हो। और इसके साथ साथ अपने वतन से भी बड़ी मोहब्बत थी Mehdi Hasan khan साहब को। आ, तो ये वतन तो हमारा है, तुम हो पास पास इसके आ, हर आ, पाकिस्तानी के लबों पर ये नगमा है। उसके साथ साथ अपनी जान नज़र करूँ, अपनी वफ़ा पेश करूँ, ए मर्द मुजाहिद तुझे मैं क्या पेश करूँ, ये बड़ा खूबसूरत नगमा है जो फ़ौज के नाम Mehdi Hasan khan साहब ने गाया है। और इसके अलावा कई नगमे हैं जो इस अज़ीम गुलूकार ने गाए हैं। ज़ाहिर सी बात है इसीलिए इनको शहंशाह में शहंशाह ग़ज़ल कहा जाता है। और तेरह जून दो हज़ार बारह का सूरज Mehdi Hasan khan साहब की ज़िंदगी का आखिरी सूरज था जो तुलू हुआ और वो आगा खान यूनिवर्सिटी में, आगा खान यूनिवर्सिटी हॉस्पिटल में खालिक हकीकी से जा मिले। और अंडा मोड़ के करीब कब्रिस्तान है जिसमें आप मदफून हैं। अगरचे आप इस दुनिया में नहीं रहे लेकिन ज़ाहिर है आपकी गायकी सदा हमारे साथ है और आपकी गायकी जो है वो हर उस शख्स को जो गायकी से मोहब्बत करता है, जो मौसीकी को चाहता है, जिसकी नज़र में जो मौसीकी है उसकी कोई अहमियत है, वो ज़ाहिर सी बात है Mehdi Hasan khan साहब को एक ख़ास मकाम देता है। और लता मंगेशकर अगर किसी के बारे में ये कह दे कि मैं अगर सुबह उठकर किसी की गज़लें ना सुनूं तो मुझे सुकून नहीं मिलता, तो वो Mehdi Hasan khan साहब है। तो आप इस बात से अंदाज़ा लगा लें कि वो कितने अज़ीम इंसान हैं। और इस अज़ीम गुलूकार को सलाम है, इस अज़ीम गुलूकार की गायकी को सलाम है। और तो जनाब आज की वीडियो में कोशिश की मैंने कि Mehdi Hasan khan साहब की ज़िंदगी के कुछ चीदा चीदा नुकात आपके साथ रख सकूँ। ज़ाहिर एक वसी सफ़र था आपकी गायकी का और उस्ताद अमानत अली ख़ान साहब, ग़ुलाम अली ख़ान साहब और बहुत सारे लोग हैं बर सग़ीर पाक व हिंद के। मैं अगर नाम लेना शुरू करूँ तो एक ख़ासी तवील फ़हरिस्त है जो आपके मुतालिक बहुत जज्बात रखते हैं। और जब आपका इंतकाल हुआ था तो उस वक्त पाकिस्तान टेलीविज़न पर एक प्रोग्राम हुआ था जिसमें आपको जब लाइफ टाइम अचीवमेंट अवार्ड दिया गया था दो हज़ार ग्यारह में, तो उसका ज़िक्र करते हुए आप दीदा हो गए थे। एक बड़े अज़ीम गुलूकार हैं, मुझे उस वक्त इनका नाम मेरे जहन से निकल रहा है, बहुत बड़े गुलूकार हैं, वो आबदीदा हो गए थे आपके मुतालिक गुफ्तगू करते हुए। तो ये इस बात का मज़हर है कि कितने बड़े गायक थे Mehdi Hasan khan साहब। और जिस अज़ीम इंसान ने साठ हज़ार से ज़ायद गीत गाए हों तो फिर उसकी तो क्या ही बात है। तो हज़ारों साल नरगिस अपनी बेनूरी पे रोती है, बड़ी मुश्किल से होता है चमन में दीदावर पैदा। अपना और अपने गर्दनवा के लोगों का बहुत ख्याल रखिएगा। मुझे अपनी दुआओं का किसी कदर हिस्सा ज़रूर बनाइएगा। ज़िंदगी ने वफा की और हालात साजगार है तो इंशाअल्लाह किसी और वीडियो में किसी और अजीम फ़नकार को ट्रिब्यूट देने की कोशिश करेंगे। उस वक्त तक के लिए इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफिज़ एंड स्टे क्यूरियस।